अगर आप मेरे चेनल पे नए हो तो जल्ली से मेरे चेनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकोन बटन दबाईए तो चलते हैं दोस्तो आज के इस वीडियो में मैं आपको सर्वुल परवके बारे में जानकारी देने वाला हूँ कहां मनाते हैं कोन मनाते हैं और कैसे मनाते हैं दोस्तो बने रही ए बहुती महतो पुर्ण वीडियो होने वाला है आईए जानते हैं सर्वुल परव के बारे में दोस्तों सरहुल पर्व को मुख्य रूप से मुंडा, भुमीज, वो, संताल और उराव आदिवासी समुदायों द्वारा मनाया जाता है। इस पर्व में ग्राम बोंगा, प्रित्वी, सींग बोंगा, भुरु बोंगा, हातु बोंगा, धर्मेश देवता, चाला अयं, लोरी बोडों, गराम ठाकूर, और पुर्वजों की पुजा की जाती है, जिने इंजन जातियों का रक्षक माना जाता है। इस पर्व में साल अर्तात सकुवा रुक्षका खास महत्व होता है, क्योंकि इस पेड के नए फुलों से देवताओं की पुजा की जाती है। तिन दिन तक चलने वाले इस पर्व का पहला दिन गाव के पुजारी या पहान उरत रखते है। मचली और केकड़े के प्रती सम्मान और श्रद्दा अर्पित किया जाता है। केकड़ा को पुजा घर में अर्वा धागा से बान के टांग दिया जाता है। जब फसल की बुवाई होती है तो केकड़े का चुर्ण बनाकर गोवर में मिलाकर बिजों के साथ बोया जाता है। मान्यता है कि जिस प्रकार केकड़े के असं के बच्चे होते है उसी तरह फसल भी ज़्यादा मात्रा में होगी। सुबह में गाव के पाहान सनान करते है और एक नया धोती पहेंते है। साल के फूल को अर्पन में सम्मिलित करते हुए प्रकृती शक्तियों की आराधना करते है। मिट्टी के बर्तन के अंदर पानी का स्थर देखा जाता है अगर पानी का स्थर कम होता है तो इससे अकाल या कम बारिश होने की भविश्यवानी की जाती है और यदि पानी का स्थर सामान्य रहता है तो वह एक अच्छी बारिश का संकेत माना जाता है पूजा शुरू वने से पहले पहान की पत्नी पहान के पहर धोती है और उनसे अशिरवाद लीती है पूजा के दोरान पहान देवताओं के सम्मान में तीन मुर्गा प्रदान करते है पहला मुर्गा सर्वशक्तिमान ईश्वर के लिए, दूसरा गाव के देवताओं के लिए और तिसरा मुर्गा गाव के पुर्वजोन के लिए जिस जगह पर पूजा की जाती है उस जगह को सरना कहते है जब पहान दीवी देवताओं की पूजा करते है तब ढोल, नगाडा, मांदल और तुर्री जैसे पारमपारिक वाध्य बजाते है पूजा समाप्त होने पर गाव के लड़के पाहान को अपने कंदे पर बैठाते है और गाव की लड़किया नाच्ती गाती पाहान को उनके घर तक ले जाती है शाम के समय सबी लोग आखाडे में डोल नगाडों के साथ रात भर नृत्य करते है तिसरे दिन पाहान के नेतरूत वो में फूल खोसी का कारेक्रम होता है पाहान गाव के लोगों को साल पेड के फूल भेट करते है और तो और वे साल पेड के फूलों को हर घर के दरवाजे पर लगाते है जिससे घर की खुशिया आने के संकेतिक माना जाता है जिसे दूसरे शब्दों में फुल खोसी भी कहा जाता है पूजा समाप्त होने के बाद हंडिया नामक प्रसात लोगों को वितरित किया जाता है जो की चावल से बनाए पेयव पदार्त होते है चोथे दिन भी आखाडा मिटाने के नाम से सरहुल पर्व समाप्ति की गोशना की जाती है सरहुल पर्व हमें पर्यावरन बचाने का संदेश देता है दोस्तों जारकन के रांची शहर में हर साल शोबा यात्रा निकाली जाती है पारंपरीक वाद्यों के साथ गीत गाकर निरित्य करते हैं और पूरे गाउ में शोबा यात्रा में एक दुसरे का हाथ पकड़ कर नाचते हैं आदिवाशियों की परंपरा के अनुसार इस पर्व के बाद नई फसल की कटाई शुरू हो जाती है दोस्तो इस तरह से सरुल के दिन सभी आदिवाशियों के द्वारा प्रकुरूती के इस पर्व को उल्लास और आनंद के साथ मनाया जाता है आज के दिन फिलाल इतना ही दोस्तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो जल्ली से लाइक करके कमेंट करना ना भूलिए और जादा से जादा इस वीडियो को शेयर कीजिए फिर मिलते हैं अगली वीडियो के साथ तब तक रखिए आपका खयाल झाल